गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन हमारे YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सुरकोटदा के बारे में पढ़ेंगे। तो सुरकोटदा के बारे में पढ़ने से पहले जल्दी से आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए पढ़ते हैं सुरकोटदा। देखिए स्टूडेंट, सुरकोटदा है यह सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण नगर था। तो देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता है यह है आद्य ऐतिहासिक काल का एक पार्ट था। आद्य ऐतिहासिक काल कौन सा काल था? जिसमें पुरातात्विक और लिखित दोनों साक्ष्य मिले, लेकिन लिखित साक्ष्य को पढ़ा नहीं गया था। और उसमें आते कौन से हैं? एक तो आपका सिंधु घाटी सभ्यता का पार्ट और एक आता आपका वैदिक काल, ठीक है ना। तो जो ये सुरकोटदा है यह सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल है और इसकी तरह ही और भी अन्य महत्वपूर्ण नगर और स्थल थे जिसके बारे में भी हमने पहले पढ़ा है, तो आप देखिएगा। तो चलिए सुरकोटदा, सुरकोटदा या सुरकोटडा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। इस स्थल से हड़प्पा सभ्यता के विस्तार के प्रमाण मिले हैं। तो ये हमने आपको पहले भी बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता है, इसको ही हड़प्पा सभ्यता भी कहा गया है। सुरकोटदा की खोज उन्नीस ईस्वी में जगपति जोशी ने की थी। इस स्थल से सिंधु सभ्यता के पतन के अवशेष मिलते हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़ा टीला था। यहाँ पर किए गए उत्खनन में एक दुर्ग बना मिला जो कच्ची ईंटों और मिट्टी का बना है। यहाँ से मिले मृदभांड सैंधव सभ्यता के हैं। और सुर सुरकोटदा से एक महत्वपूर्ण चीज मिली है, वो है घोड़े की अस्थियाँ। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बाग हैं वो घोड़े से परिचित नहीं थे। यदि क्वेश्चन आ जाए कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़ा घोड़ा जो जानवर है उससे लोग बाग परिचित थे या नहीं थे, तो वो नहीं थे। लेकिन इसका एक अपवाद भी है कि सुरकोटदा से घोड़े की अस्थियाँ मिली हैं। तराजू के दो पलड़े मिले यहाँ से और सुरकोटदा से शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी मिले हैं। अब देखिएगा, सुरकोटदा के दुर्ग एवं नगर क्षेत्र दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए थे। तो देखो हमने क्या है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो अन्य नगर और स्थल है उनके बारे में भी पढ़ा था। वहाँ पे हमने पढ़ा था नगर निर्माण योजना, तो वहाँ पे हमने देखा था कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं वो दो टीलों में बटे हुए थे। कौन कौन से थे वो? पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला, या फिर ऊपरी टीला और नीचे का टीला, ठीक है ना। तो जो पश्चिमी टीला था वह दुर्ग कहलाता था और जो पूर्वी टीला था वह नगर कहलाता था। दुर्ग में कौन रहता था? राजा रहता था, नगर में जनता रहती थी। अब जो दुर्ग होता था वह रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ था, लेकिन सुरकोटदा है इसमें क्या है कि दुर्ग और नगर दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए थे। अन्य नगरों के विपरीत सुरकोटदा नगर है उसको दो भागों में, वो कौन से, गढ़ी एवं आवास क्षेत्र में विभाजित किया गया है। तो सुरकोटदा से जो दुर्ग और नगर मिले हैं उनमें से जो नगर है वह दो भागों में बंटा हुआ है। वह कौन कौन से दो भाग? गढ़ी तथा आवास। सुरकोटदा के दुर्ग को पीली कूटी हुई मिट्टी से निर्मित चबूतरे पर बनाया गया है, ठीक है ना। यहाँ पर एक कब्र बड़े आकार की शिला से ढकी हुई मिली है। यह कब्र अभी तक ज्ञात सैंधव शव विसर्जन परंपरा में सर्वथा नवीन प्रकार की है। और दुर्गीकृत क्षेत्र के दक्षिण पश्चिम से प्राप्त कब्रिस्तान से कलश शवाधान का उदाहरण भी प्राप्त हुआ है। तो ऐसा कौन सा स्थल है, सिंधु घाटी सभ्यता का ऐसा कौन सा स्थल है जहाँ से कलश शवाधान का उदाहरण मिला है? वह है आपका सुरकोटदा है। तो एक तो महत्वपूर्ण बात सुरकोटदा के बारे में यह है कि भाई एक तो घोड़े की अस्थियां यहाँ से मिली हैं और दूसरी बात क्या है, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स यहाँ से मिले हैं, तराजू के दो पलड़े मिले हैं और दुर्ग तथा नगर क्षेत्र है वह दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए हैं तथा जो नगर है वह दो भागों में बंटा हुआ है, बंटा हुआ है। वो दो भाग कौन कौन से हैं? गढ़ी तथा आवास। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक था सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल सुरकोटदा। तो इसके बारे में कभी-कभी कोई क्वेश्चन पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो आपको, आप इसको अच्छे से देखिएगा। और, और भी आपको यदि सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों या स्थलों के बारे में जानकारी प्राप्त करनी हो तो हमारे YouTube channel India old days को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।